प्यारे बच्चों, आज हम exercise 3.2 matrices में बचे हुए प्रश्न प्रश्न नंबर 19, 20, 21, 22 इनके बारे में समझेंगे। यहाँ पर सबसे पहले 19वां प्रश्न है जो दो मैट्रिक्स की मल्टीप्लिकेशन पर आधारित है। इसमें क्या कहता है कि a trust fund has rupees thirty thousand that must be invested in two different types of bonds. कहता है एक ट्रस्ट के पास तीस हज़ार रुपये हैं और उस उन तीन तीस हज़ार रुपये को दो प्रकार के बॉन्ड में इन्वेस्ट करना है। The first bond pays five percent interest per year. जो पहला बॉन्ड है वो पाँच प्रतिशत का ब्याज देता है और जो सेकंड बॉन्ड है वो सात प्रतिशत का ब्याज देता है। और तीस हज़ार रुपये को दो हिस्सों में पहले बॉन्ड में भी इन्वेस्ट करना है जहां पाँच प्रतिशत का ब्याज मिलता है और सात प्रतिशत का ब्याज दूसरे बॉन्ड में मिलता है। तीस हज़ार का कुछ पैसा, कुछ रुपया वहाँ पर भी इन्वेस्ट करना है। Using matrix multiplication determine how to divide rupees thirty thousand among two types of bonds. Matrix multiplication की सहायता से बताना है कि तीस हज़ार रुपये में से कितने रुपए पहले बॉन्ड में और कितने रुपए दूसरे बॉन्ड में इन्वेस्ट किए जाएं if the trust fund must obtain an annual total interest of one eight zero zero. कि तीस हज़ार में से थोड़े से पैसे फर्स्ट बॉन्ड में जहां पाँच प्रतिशत का ब्याज मिलता है, थोड़े से पैसे दूसरे बॉन्ड में जहां सात प्रतिशत का ब्याज मिलता है वहां इन्वेस्ट करने हैं, ताकि कुल मिलाकर जो ब्याज है वह अठारह सौ रुपये मिल सके। हालांकि यह सवाल हम बिना मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन भी के भी कर सकते थे, लेकिन यह मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन से ही करना है। तो इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि जो पहला मैट्रिक्स बनाया जाएगा वह रो की शक्ल में बनाया जाएगा और दूसरा कॉलम की शक्ल में। कैसे कि let the amount invested in first type of bond be rupees X. माना पहले बॉन्ड में एक्स रुपये इन्वेस्ट किए गए हैं and amount invested in second type of bond, दूसरे प्रकार के बॉन्ड में जो अमाउंट इन्वेस्ट किया गया है वो कुल तीस हज़ार रुपये थे, पहले में एक्स रुपये इन्वेस्ट हो गए तो दूसरे में तीस हज़ार माइनस एक्स रुपये इन्वेस्ट होंगे। तो अब इससे जो इन्वेस्टमेंट मैट्रिक्स जो बनेगा, पहले प्रकार का जो मैट्रिक्स हम बनाएंगे वो फर्स्ट बॉन्ड में तो एक्स रुपये इन्वेस्ट हुए और दूसरे बॉन्ड में तीस हज़ार माइनस एक्स, तो ये इन्वेस्टमेंट मैट्रिक्स हो गया।
और दूसरा मैट्रिक्स था हमारा ब्याज वाला, रेट ऑफ इंटरेस्ट वाला। तो पहले प्रकार के बॉन्ड में पाँच प्रतिशत का ब्याज मिल रहा था, दूसरे में सात प्रतिशत का। तो अब इनसे इनको मल्टीप्लाई करें तो मल्टीप्लाई करते समय जो पहला मैट्रिक्स है वह रो की शक्ल में और दूसरा कॉलम की शक्ल में अगर मल्टीप्लाई किया जाए, आसान रहता है, तो कुल मिलाकर ब्याज प्राप्त हो जाएगा। तो x thirty thousand minus x, ये पहला मैट्रिक्स, दूसरा है पाँच बटा सौ जो कि ब्याज था पहले बॉन्ड का, दूसरे बॉन्ड का ब्याज। अब इनको मल्टीप्लाई करने से जो ब्याज प्राप्त होगा वो कैसे प्राप्त होगा, रो को कॉलम से मल्टीप्लाई कर दिया, x को पाँच बटा सौ से गुणा कर दिया तो पाँच एक्स बटा सौ हो गया, प्लस दूसरे को दूसरे से गुणा कर दिया तो तीस हज़ार माइनस एक्स गुणा में सात बटे सौ। ये हमने दो मैट्रिक्स की गुणा कर दी। तो इसको गुणा करने से पहले से ये ज्ञात है कि जो ब्याज प्राप्त होना था वो अठारह सौ रुपये था, तो ये पहले से गिवन है। तो हमने देखा कि हमारी तरफ से दो मैट्रिक्स को गुणा करके यह उत्तर आया जो कि ब्याज है, इंटरेस्ट है, और उन्होंने ये पहले से इंटरेस्ट दे रखा है। दोनों की तुलना कर देंगे तो पाँच एक्स बटा सौ प्लस में तीस हज़ार एक्स, तीस हज़ार माइनस एक्स गुणा सात बटा सौ, ये बराबर हो जाएगा अठारह सौ के। हमने सौ दोनों तरफ समझ लीजिए, दोनों तरफ सौ से अगर गुणा कर दी जाए तो सौ से सौ कट गया, पाँच एक्स आ गया, सौ से सौ कट गया, तीस हज़ार माइनस एक्स गुणा में सात आ गया, बराबर सौ की अठारह सौ से गुणा कर दी, अठारह सौ गुणा में सौ आ गया, यानी कि एक लाख अस्सी हज़ार आ गया। अब इसको हल करें, पाँच एक्स जमा सात के अंदर गुणा सात तीन इक्कीस, चार जीरो माइनस सात एक्स बराबर अठारह के आगे चार जीरो, और इनको जब हल करेंगे तो हम देख रहे हैं कि एक्स वाले पद एक जगह हो गए, संख्याएँ उधर इकट्ठी हो गई, ये मिलकर माइनस का दो एक्स बराबर ये इधर चला गया इक्कीस, अठारह के आगे चार जीरो माइनस इक्कीस के आगे चार जीरो घटने पर माइनस का तीन के आगे चार जीरो और ये दो एक्स माइनस माइनस कट गया, आ, तो एक्स का मान तीस हज़ार, ये जो है ती, तीन के आगे चार जीरो बटे में दो, यानी कि पंद्रह हज़ार। तो इसका मतलब एक्स जो फर्स्ट प्रकार के बॉन्ड में पैसे इन्वेस्ट किए थे, एक्स का मान पंद्रह हज़ार, तो पहले प्रकार के Hence amount invested in first type of bond, जो एक्स का मान था वो पंद्रह हज़ार रुपये आ गया। And amount invested in second bond, दूसरे बॉन्ड में था तीस हज़ार माइनस एक्स और एक्स का मान तो पंद्रह हज़ार आया है, तो तीस हज़ार माइनस एक्स करोगे तो पंद्रह हज़ार ही आएगा, यानी कि दूसरे बॉन्ड में तीस हज़ार माइनस एक्स यानी कि तीस हज़ार माइनस पंद्रह हज़ार, तो दूसरे बॉन्ड में भी पंद्रह हज़ार का <clears throat> इन्वेस्टमेंट हो गया। इसी प्रकार इस प्रश्न का दूसरा भाग है कि वहाँ पर ब्याज दो हज़ार दिया गया है, तो आप जब हल करेंगे तो यहाँ राइट साइड में अठारह सौ की जगह दो हज़ार लेकर एक्स का मान ज्ञात करेंगे और इससे आपको पहले बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट और दूसरे बॉन्ड में तीस हज़ार माइनस एक्स करके उत्तर प्राप्त हो जाएगा। अब आता है अन्य दूसरा प्रश्न है कि the book shop of a particular school has ten dozen chemistry books. एक बुक शॉप के पास केमिस्ट्री की दस दर्जन, एक दर्जन में बारह वस्तुएं होती हैं, तो दस दर्जन केमिस्ट्री की किताबें हैं, अर्थात बारह दाया एक सौ बीस केमिस्ट्री की किताबें हैं। फिजिक्स की आठ डजन, डजन का मतलब दर्जन, तो बारह आठ छियानवे फिजिक्स की किताबें हो गई। इकोनॉमिक्स की दस दर्जन अर्थात एक सौ बीस किताबें हो गई। तो एक किताब दुकानदार के पास इतनी किताबें हैं एंड their selling price, उनको बेचने का जो प्राइस है, केमिस्ट्री की किताब अस्सी रुपये की, फिजिक्स की साठ रुपये की और इकोनॉमिक्स की चालीस रुपये की किताब है। कहता है कि in find the total amount of book shop will receive, जो बुक शॉप है उनको बेचने पर जो उनको पैसा प्राप्त होगा उसके बारे में हमें मैट्रिक्स द्वारा इसको बताना है। तो हमने क्या किया, पहले मैट्रिक्स को बुक मैट्रिक्स, जहाँ पर दोनों तीनों प्रकार की किताबें हैं, केमिस्ट्री की दस दर्जन की अर्थात 120 किताबें हैं, फिजिक्स की छियानवे और इकोनॉमिक्स की 120 किताबें हैं। फिर एक तरफ हमने सेलिंग प्राइस, ध्यान दें जब हम मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन से उत्तर प्राप्त करते हैं तो पहले वाला मैट्रिक्स हमें रो की शक्ल में लेना होता है और दूसरा मैट्रिक्स हमें कॉलम की शक्ल में लेना होता है, क्योंकि मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने के लिए रो को कॉलम से स्ट्राइक करवाते हैं। तो सेलिंग प्राइस हमने केमिस्ट्री बुक का अस्सी रुपये, फिजिक्स का साठ रुपये और इकोनॉमिक्स बुक का चालीस रुपये। तो अब इनको मल्टीप्लाई करवाएंगे तो इससे जो अमाउंट रिसीव्ड होगा, जो पैसे प्राप्त होंगे, वह है मैट्रिक्स ए बी। ये ए मैट्रिक्स, ये बी मैट्रिक्स। गुणा कैसे होती है दो मैट्रिक्स की, रो को कॉलम से स्ट्राइक करवाते हैं। 120 गुणा अस्सी प्लस छियानवे गुणा साठ प्लस एक सौ बीस <clears throat> गुणा चालीस, तो ये वो पैसा प्राप्त हो जाता है। तो छियानवे सौ प्लस में पाँच हज़ार सात सौ साठ प्लस में चार हज़ार आठ सौ, इनको जोड़ दिया, बीस हज़ार एक सौ साठ रुपये आ गया। यानी कि ये वह अमाउंट है जो इन किताबों को बेचकर बुक सेलर को प्राप्त होगा।
उसके बाद आता है इक्कीसवां प्रश्न, कहता है कि ये कुछ मैट्रिक्स आपको दिए गए हैं, उनके ऑर्डर बताए गए हैं। X नाम का मैट्रिक्स है, उसका ऑर्डर टू बाय एन, अर्थात दो रो हैं और एन कॉलम है। Y नाम का मैट्रिक्स थ्री बाय के ऑर्डर का है, जिसमें तीन रो हैं, के कॉलम है। Z नाम का matrix two by P order, W N by three order, P नाम का मैट्रिक्स पी बाय के ऑर्डर का है। तो क्या कहता है कि the restriction on N K and P, आपको एन के पी यहाँ पर जो छोटे छोटे यूज़ किए गए हैं स्मॉल में, इनके बारे में जानकारी देनी है, so that P Y plus W Y will be defined, ताकि यह मैट्रिक्स डिफाइंड हो जाए। तो इनमें से चार में से कौन सा उत्तर सही है ये हमें बताना है। तो हम एक बात नोटिस करें कि पी वाई जमा डब्ल्यू वाई, यानी कि एक प्रकार से देखा जाए तो पी वाई जमा डब्ल्यू वाई, इन दोनों मैट्रिक्स को ऐड करने की बात की गई है। तो दोनों को ऐड करने पर जो नया मैट्रिक्स आएगा वह पी वाई और डब्ल्यू वाई का जितना भी ऑर्डर है उतना ही मैट्रिक्स आएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि पी वाई जमा डब्ल्यू वाई का जो ऑर्डर होगा वह वही होगा जो ऑर्डर ऑफ पी वाई नाम का मैट्रिक्स और ऑर्डर ऑफ डब्ल्यू वाई नाम का मैट्रिक्स होगा। अब विचारणीय बात यह है कि जब हम दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं, इस बात अब ऑर्डर ऑफ पी वाई के लिए आप अलग से देखिए पी वाई का ऑर्डर क्या होगा, order of P Y, order of P Y से पहले आपको पी वाई खुद डिफाइन करना पड़ेगा। पी वाई कब डिफाइंड है? पी वाई डिफाइंड तब होगा, आपको पता है कि दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन डिफाइंड कब है, जब पहले वाले के कॉलम और दूसरे वाले के रो संख्या में समान हो। तो यही बात यहाँ पर लिखी गई है कि पी वाई खुद कब डिफाइंड है। P Y plus W W Y defined तब होगा जब पी वाई स्वयं डिफाइंड होगा और डब्ल्यू वाई स्वयं डिफाइंड होगा। तो पी वाई डिफाइंड कब होगा, यानी कि दोनों की गुणा कब डिफाइंड होगी, जब पी के कॉलम की संख्या और वाई के रो की संख्या समान होगी। तो हम देखें पी के कॉलम कितने हैं, यहाँ पर पी के कॉलम है के, हमने लिख दिया के। हमने कहा वाई के रो, अब वाई मैट्रिक्स के रो कितने हैं, तीन, हमने लिख दिया तीन। तो पी के कॉलम और वाई के रो जब समान होंगे तो पी वाई खुद डिफाइंड होगा। यहाँ से हमें जानकारी मिल गई के बराबर थ्री। इसी प्रकार जो ये डब्ल्यू वाई नाम का मैट्रिक्स है ये कब डिफाइंड होगा, जब डब्ल्यू के खुद के कॉलम और वाई के खुद के रो समान होंगे। तो डब्ल्यू के कॉलम को देखें, डब्ल्यू के कॉलम तीन है और वाई के रो, वाई का रो देखें तो वह भी तीन है, तो तीन बराबर तीन। यहाँ से तो कोई नई बात नहीं आई। तो हाँ, अब पी वाई स्वयं डिफाइंड कब था, इससे कुछ नई बात आई। डब्ल्यू वाई डिफाइंड कब था, इससे भी अब कुछ ना कोई बात आई। तो अब पी वाई और डब्ल्यू वाई दोनों के दोनों डिफाइंड हो गए, तो इससे P Y plus W Y खुद डिफाइंड अगर होगा तो पी वाई का जितना भी ऑर्डर है उतना ही डब्ल्यू वाई का ऑर्डर होना चाहिए, तभी तो दो मैट्रिक्स को जोड़ पाएँगे। दो मैट्रिक्स को कब जोड़ पाते हैं? जब दोनों के ऑर्डर समान होंगे तभी तो जोड़ पाते हैं। तो पी वाई खुद का ऑर्डर क्या होगा? पी के रो वाई के कॉलम, पी वाई के। डब्ल्यू वाई कब डिफाइंड होगा? जब डब्ल्यू के रो और वाई के कॉलम। तो डब्ल्यू वाई का ऑर्डर कब है, मतलब क्या आएगा डब्ल्यू वाई का ऑर्डर? डब्ल्यू वाई का ऑर्डर आएगा डब्ल्यू के रो, अब डब्ल्यू के रो है एन और वाई के कॉलम, वाई के कॉलम है के, तो इसका डब्ल्यू वाई का ऑर्डर एन बाई के बन गया, पी वाई का ऑर्डर पी बाई के बन गया। तो ये दोनों ऑर्डर समान होंगे तभी तो इनको जोड़ने की बात कर सकते हैं। तो दोनों का जोड़ तब संभव है जब पी वाई का ऑर्डर और डब्ल्यू वाई का ऑर्डर समान हो। तो हमने वो ऑर्डर लिख दिए। तो इनको तुलना करने पर के से के कट गया, पी का मान एन आ गया, तो पी बराबर एन, एक ये बात आई, एक इधर से के बराबर थ्री आया, एक थ्री बाई थ्री आया। इन तीनों को इकट्ठा किया जाए तो पता लगता है कि जो ए ऑप्शन है वह सही है, के बराबर थ्री, पी बराबर एन। उसके बाद आता है यही इक्कीसवें प्रश्न से जुड़ा हुआ है यह प्रश्न। कहता है कि बाईसवें प्रश्न में कहता है कि seven x minus five Z नाम का जो मैट्रिक्स है उसका ऑर्डर कितना होगा। इसका ऑर्डर होगा seven x minus five Z का ऑर्डर का मतलब हो गया कि जब x का और z का ऑर्डर समान हो गए तभी इनके डिफरेंस की बात कर सकते हैं। तो जितना x का ऑर्डर उतना ही z का ऑर्डर और उतना ही इससे प्राप्त उत्तर का ऑर्डर होगा। तो seven x minus five Z का ऑर्डर कितना होगा? X का ऑर्डर और z का ऑर्डर जब समान होंगे उतना ही इस दोनों को घटा के आएगा वह ऑर्डर आएगा। तो x का ऑर्डर हम यहाँ पीछे देखें, x का ऑर्डर हम देख रहे हैं, x का ऑर्डर तो टू बाई एन है, यहाँ टू बाई एन लिख दिया, और z का ऑर्डर तो टू बाई पी है तो टू बाई पी लिख दिया। तो जब x और z के ऑर्डर समान होंगे तभी उनका डिफरेंस आएगा और वह भी उतने ही ऑर्डर का होगा। तो उत्तर आ गया seven x minus five Z का जो ऑर्डर है वह है टू बाई एन या फिर टू बाई पी। तो इसका सही उत्तर है जो इन चार ऑप्शन में से देखें तो बी ये उत्तर सही है। उसके बाद आता है, उसके बाद है ट्रांसपोज ऑफ ए मैट्रिक्स। किसी मैट्रिक्स के ट्रांसपोज से क्या अभिप्राय है? किसी मैट्रिक्स के ट्रांसपोज से अभिप्राय है कि हाँ जी, अब आता है इसमें कि transpose of a matrix. Transpose of a matrix का अभिप्राय है कि जो मैट्रिक्स दिया गया है अगर आपको उसका ट्रांसपोज याद करना है तो इसका मतलब आपको रो को कॉलम में बदल देना और कॉलम को रो में बदलना देना है। जैसे ये ए मैट्रिक्स है, इसके ट्रांसपोज के लिए ऊपर डैश का निशान यूज होता है कि ए का ट्रांसपोज निकालना है, यानी इस मैट्रिक्स ए का ट्रांसपोज निकालना है। तो इसमें करना क्या होता है, जो रो होती है वह कॉलम बन जाती है, जो रो होती है वह कॉलम बन जाती है, जो रो है वह कॉलम बन जाती है, और जो कॉलम होती है वह रो, मतलब रो को कॉलम और कॉलम को रो बना देना ट्रांसपोज कहलाता है। तो पहले A matrix three by two order का था, ट्रांसपोज करने के बाद वह टू बाई थ्री ऑर्डर का बन गया। तो exercise 3.3 में यही पहले प्रश्न में ये पूछा गया है कि इनके ट्रांसपोज ज्ञात करने हैं। तो ये पहला मैट्रिक्स है, इसका ट्रांसपोज, ये खुद कितने ऑर्डर का है, तीन रो हैं, एक कॉलम है, थ्री बाई के ऑर्डर का। जब आप इसका ट्रांसपोज यानी कि डैश लगाओगे तो जो रो है वह कॉलम बन गई, जो रो है वह कॉलम बन गई, जो रो है वह कॉलम बन गई, और जो कॉलम थी वह रो बन गई। तो थ्री बाई वन ऑर्डर का मैट्रिक्स वन बाई थ्री में बदल गया ट्रांसपोज होने के बाद। ट्रांसपोज में रो कॉलम बन जाती है और कॉलम रो। तो इस तीसरा भाग, इसका ट्रांसपोज ज्ञात करना है तो इसके आगे ऊपर डैश लगा दिया, यानी कि ट्रांसपोज करना है। तो ये जो ये पहली रो है ये कॉलम बन गई, दूसरी रो है वो कॉलम बन गई, तीसरी रो है वह कॉलम बन गई। तो जो रो है वह कॉलम बन जाती है और जो कॉलम है वह रो में बदल जाती है। तो इससे ट्रांसपोज मैट्रिक्स का प्राप्त हो जाता है। तो मैट्रिक्स का ट्रांसपोज से अभिप्राय है रो को कॉलम बना दिया जाए, कॉलम को रो बना दिया जाए। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स, इसकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं कि किसी मैट्रिक्स का एक बार ट्रांसपोज करके फिर से ट्रांसपोज किया जाए तो वापस जहाँ से चले थे वहीं पहुँच जाते हैं। बात भी ठीक है, एक बार ट्रांसपोज में जो रो थी वह कॉलम बन गई, फिर से ट्रांसपोज करेंगे तो वो कॉलम वापस रो बन जाएगी, तो जहाँ से चले थे वहीं आ जाएँगे। दो दो बार ट्रांसपोज करने पर वहीं आ जाते हैं जहाँ से चले थे। <coughs> ये प्रॉपर्टी क्या कहती है कि ए मैट्रिक्स को किसी स्केलर तीन से गुणा करने के बाद ट्रांसपोज करवाया जाए, उत्तर आ जाएगा, या फिर ए को ट्रांसपोज करवा के फिर तीन से गुणा करें, यहाँ पहले तीन से गुणा करवाया फिर ट्रांसपोज लिया, या पहले ट्रांसपोज लेके तीन से गुणा किया, दोनों स्थितियों में उत्तर समान आता है। दूसरे शब्दों में ये ट्रांसपोज का निशान अंदर भेजोगे तो तीन पर कोई असर नहीं पड़ेगा, ए के ऊपर असर पड़ेगा। तीसरी प्रॉपर्टी है, इन प्रॉपर्टी पर आधारित सवाल हम नेक्स्ट लेक्चर में लेंगे।
ये प्रॉपर्टी कहती है कि दो मैट्रिक्स को जोड़ के ट्रांसपोज किया जाए या फिर ट्रांसपोज का निशान अंदर भेज दो या ट्रांसपोज करके जोड़ा जाए। मतलब ट्रांसपोज अंदर भेज दोगे तो A transpose plus B transpose में बदल जाएगा। तो क्या है इसमें, पहले जोड़ो फिर ट्रांसपोज लो या पहले ट्रांसपोज लो फिर जोड़ो, दोनों स्थितियों में उत्तर समान आएगा। ऐसे ही दो मैट्रिक्स का डिफरेंस लेके ट्रांसपोज ले लो या ट्रांसपोज लेके डिफरेंस कर दो, दोनों स्थितियों में उत्तर समान आएगा। इसमें दो मैट्रिक्स की मल्टीप्लाई करके ट्रांसपोज कर दो या पहले ट्रांसपोज करके बाद में मल्टीप्लाई कर दो, उत्तर समान आएगा। लेकिन ध्यान देने वाली बात है, इस प्रॉपर्टी में ट्रांसपोज जब अंदर जाएगा तो रिवर्स ऑर्डर में, उल्टे क्रम में जाएगा। पहले बी को मिलेगा फिर ए को, उल्टे क्रम में मिलता है। ध्यान देने वाली बात है। जैसे मान लो तीन मैट्रिक्स भी होते ए बी सी, उसको ट्रांसपोज देंगे आप तो इस प्रॉपर्टी के अनुसार उल्टे ऑर्डर में चलना है, C transpose B transpose A transpose, ये है वह प्रॉपर्टी। तो exercise 3.3 के क्वेश्चन हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे।